असलाम वालेकुम फ्रेंड वेल्कम टू लर्ण डॉट पीके और सुब्क्राइबस टू कीप इन कांटेक्ट नेशनल उनिवस्टिया मेडिकल सैंसे ने आड्मी मेडिकल कल्ज एमसी रावल प्रेंडी का डिमिशन प्रासेज अनूंस कर दिये हैं आज हम उसके डिमिशन प्र कर दिया है नमज ने जो अपना प्रासेज दिया है उसमें उन्होंने न्यू पालिसिya को है जबकि उन्होंने को कोड के सी को ने लॉड हाइक और ने पीमडीस कया साफ साब। कर दिये कbor दिये जबकि और का BAR दिये जबकिये यौहस ने माण लिए को डिसकस करते हैं और कौन-कौन इसमें अप्लाई कर सकते हैं इन तमाम चीज़ों को किन की डॉक्मेंट की जरूरत है किस तरह से अप्लाई करने हैं सबसे पहले देखते हैं इसमें जोन सा एप्लिकेशन की रिजिस्टेशन का प्रासिद है वो और कल 9 अम फ्राइडे 18 अक्तूबर से स्टार्ट हो रहे हैं जबके इसकी लास्ट डेट है एप्लिकेशन को रसीव करने की वो है 4 पीम फ्राइडे 25 अक्तूबर सो वन वीक है आपने नहीं जल्दी करनी है नहीं बहुत स्लो होना है कि आपका डेमिशन ही डैडे और बैंक में चलान फार्म डॉनलोड करके आपने फी भी समिट करानी है जबके बीच में एक संड़े भी आड़ा है तो आपने इन तमाम चीज़ों को ध्यान से कवर करने है और कोई भी जल्दबाजी नहीं करने ही समिट करते हुए जो हाफिजे करौन का टेस्ट है वो ट्यूजडे एंड वेरस डे 29 एंड 30 एक्सूबर को होगा जबकि जो फर्स्ट मैड लिस्ट है डिस्प्ले आफ फर्स्ट मैड लिस्ट वो 4 नॉमबर मंडे 2019 को लगेगी सो यह था अड्मिशन श्डूल आफ आड्मी मैडिकल काल्जे में जोंसे अड्मिशन हो रहे हैं इसमें कौन कौन अप्लाई कर सकते हैं उसे देखते हैं और किस तरह से आपने अप्लाई करना है इस से पहरे देखते हैं इसका लास्ट वे क्लोजिंग मेरट नम्जबादों का था से 86.41 परसंट जबकि जो उनसी बीडियास की सीट है उसका लास्ट ये ओपन मैट का मैट था 87.76 परसंट जबकि फ्रियंद बीडियास का काफी लो था 75.97 परसंट ये हैं आपके सामनी लास्ट ये का क्लोजिंग मैट आफ और मेडिकल का जिरा विल्पिंडी जबकि इस सीट है जिसमें इस नम्स के थणुह प्लाइख और रहे हैं वह तमाहम उपन मैट की सुने का कम में ज्यादे हैं। पाकिस्तानी इनके भी बारे में हम अभी बात करेंगे उनकी जो सीट एंबी बेस्ट की वह 15 है जबके बीडियस के एट यह था लास्ट यह का नम्द के उपर एक नोटिफिकेशन एक वेबसाइट ओपन होगी उस लिंक को प्लिक करने के बाद आपका डिमिशन फार्म ओपन हो देगा आपने सबसे पहले अपने आईडी कार्ड से जिस्टर होने हैं और एक वैलिड इमेल पासवर्ड आपने पासवर्ड और इमेल का खा इफ्रमेशन गल्द पूट कर ली और बाद में आप दुबाड़ा से बेशमार तुप ऐसे होते हैं पहले गल्द इन्फ्रमेशन अप्लोड करते हैं मिस्टे करते हैं बाद में चाहते हैं इमेल चैनि करके फिर सेम आईडी कार्ड के उपर न्यू एक एप्लिकेशन फाम लेती हैं वो दुबाड़ा यूज नहीं हो सकता तो आपने इस चीज़ को अपने माइड़े में रखने हैं क्यों से भी इंफ्रमेशन देनी है आपने ओरिजिनल आईडी कार्ड पास्पोर्ट नंबर से नहीं देनी बलकि अगर आप चाहते हैं ट्राइब करना तुलब ऐस सेन आईसी आरेडी एग्जिस्ट तो आपने देहान से अपने आईडी कार्ड का देहान रखने एक मरतबह आप इसे रोंग फिल कर दिया तो बाद में आप चेंज नहीं कर पाएंगी आपके काफी प्राब्लम क्रियेट होगी खेर अड्मिशन फार्म सामिट करने के बाद आपने अपना फीज चलान 3000 रिपीज का डूनर करना है और उसे हबीब बेंक की किसी भी नेरस्ट बरांच में जाके समिट करनी है इसकी फीज और अपने चलान फार्म ये भी सार सेंड करना है सो ये था इसका डिमिशन प्रासिज मजीद इसमें जितनी भी इपर्टन चीज़ें उनको हम जैसे ये स्टार्ट होगा उसे डिसकस कर लेंगे ताके तुलबा को अपलाई करने से पहले एक मरतबा पसा चल लेकि उन्होंने किस तरह से अपलाई करना है और आपने अपलाई सब्सक्राइब करनी है इसमें भी उन्होंने स्कैन डाकुमेंट ही मग गये किस तरह से स्कैन करना है मोई से तुनको पते हैं आप अपने मुबैल के साच्टर केम स्कैनर से भी उन्होंने को स्कैन कर सकते हैं वह मैक्सिमम 2 MB नहीं चाहिए 2 MB से ज्यादा नहीं तो इसके वह अपरोड करना होगा सो एवडिधिंग बजीद इन तमाम प्रासिज्ट को हम कल एक मरत्बर डिसकस करेंगे ताकि तुल्बा कोई भी प्राब्लम ना हो अब बात करते हैं कौन कौन इसमें अपलाई कर सकता है और वह कौन सी पालिसी जो कि नम्ज ने कोड की पालिसी मान जिनके 120 से बिलोव मार्क्स हैं वो इस टेस्ट में अपलाई नहीं कर सकते इसमें एक और एहम बात का ध्यान रखें कि आप और वी मेडिकर काल्ब में अगर चाहते हैं अडिमिशन लेना तो आप सिर्फ नम्ज एमडी के डिकंडक्ट की बेस्पर ही अपलाई कर सकते हैं न सब्सक्राइब करेंगे तो आप यह नहीं कह सकते कि यूच्ट की बेस्पर और वी मेडिक काल्ज में अपलाई करें तो इसके लावा तमाम पाकिस्तानी जिनकी सिटिजन शिप पाकिसानी हो एजी के और गिलगत बल्चेस्तान वाले वो तमाम इसमें अपलाई कर सकते हैं इसकी ओपर मैड की सेट के उपर इसी तरह से जोंसी फुरियन सीट फ्रीयन स्टूरंट आं अवर सीपाकिसानी हैं ऑबर सीपाकिस्तानी इस बात का ध्यान रखें शेयर एक और हम बात कि उन्होंने यह तक छोटी बात है लेकिन उन्होंने एग्रीएड फॉर्मॉला में च वह तो जानता है कि बाकिए सब्सक्राइब कॉसिब्ल हर गिस नहीं क्यों कि उसका मैड काफी हई होता है सिट्टेंग कम हती है लास्ट थी मैट अभी अपने देखा तो इसका इतना इशू नहीं है कि उन्होंने कोड की बातें मानने से इंकार्ड किया है लेकिन सबसे जो इंपोर्टन बात है उन्होंने एक्रिगेट परसंटेर क्योंके लास्ट ये थी 10% मेटरक, 40% FSE और जबके 50% एंडिटेस्ट इस परसंटेर को भी मानने से निकार्ड कर दिया है और अपनी परसंटेर दिया है खैर इसको भी डिसकस करते हैं इससे पहले वो तुलबा, काफी तुलबा अपने आपको Oversee समझते हैं जिनके Father of the Country में हैं वो खुद इदर से पढ़ रहे हैं वो Oversee में नहीं आ रहे हैं क्योंकि उन्होंने साब साब लिखे है Oversee ऐसा स्टूर्ट है जो के पाकिस्तान सिटिजन हो लेकिन डिजाइड कर रहा हो डैर रहा हो फ्रियन कंट्री में और खास सूर पर उसने अपनी एड्डूकेशन कंप्लीट हो की हो FSE के एकवल अबराड से ना के पाकिस्तान से फ्रियर जोंसे फ्रियन स्टूर्ट है उन्होंने जोंसे अपने पास एक डिग्री नेशन इनिवस्ट्या मॉडर्न लेंग्विज इसमें उनका जोंसा स्कोर्ड है 500 यांपे 5.5 आइलेट के टेस्ट में यह होना चाहिए क्योंके लेंग्विज का प्राब्लम ना हो जोंसा मिनिमम एग्रिग परसंटेज अड्मिशन दिन अबिवस्ट बीडियस ओपर मार्ट और फ्रियन्स चीड का अबिवस्ट के लिए चिनका अबिवस्ट में परसंटेज से अभव वह प्लाई कर सकते हैं जो बीडियस के लिए प्लाई कर का चाहते हैं वह 60 परसंट इससे बिलूव वालें अप्लाई नहीं कर सकते हैं आप यह है वेटर का फार्मॉला जो कि नम्स ने चेन करके रख दिये नम्स ने वेटरिक हाई कोट के अकार्डिंग जोंसा वेटेरी का फार्मॉला था वो मैट्रक 10% FSC 40% और MDK 50% होना था जो कि UHC ने मान लिया KPK वालों ने मान लिया जबके नम्स ने आड़मी मैट्रिक काली के अड्मिशन के लिए इस फार्मॉले को नहीं मना बलके वही ओल्ड फार्मॉला दे दिये सो नम्स ने इसका साफन कार्ड कर दिये ऐसा होना ने चाहिए था लेकि उन्होंने किये सो वाटेवर ये था एड्मिशन प्रासेश जो के नम्स ने इशू किया मजीद हमारे साथ रहने के लिए सब्क्राइब एस टू कीप इन कंटेक्ट हो भी बेसे फलक अल्ला आफीद